हाई गाईज मैं हूँ यतीन शाह और आप सबको पता ही है कि मैं नए नए गैजटित के अन्बॉक्सिंग करता रहता हूं तो आज मैं जो चीज का अन्बॉक्सिंग कर रहा हूं वो चीज है नेस्प्रेसो कॉफी मेकर एसेंज आमीनी और यह अभी का नया मॉडल है और सबसे बेस्ट विकने वाला मॉडल है तो देखते हैं यह किस तरीके से काम करता है और यह कैसी डिजाइन वाला है और कैसा कितना कन्वीनियन्ट है किसकी साइस क्या है तो देखते हैं अपने इसको अन्बॉक्सिंग करते है तो यह इसका बहुत ही अच्छा बॉक्स है और यह इसका प्रॉपर तभी किसे बॉक्स है यह एक छोटा सा मशीन है है अचे और अपने पहले बाकी सब प्रोडॉक्स बात बहुत हमें देखते है फहले इसके अंदर की चीज़ क्त देखते है यह मैंञ्सिंग स्कणफिंड़ उसके अंदर से निकला हुआ है और यह बउक्स है So guys this is the box यह इसको अपने साइड में रख देते हैं और यह box नेस्प्रेसो मशीन के साथ आया है इसके अंदर I think so capsules होगी जो लॉक्त है तो अगर अपने खोलते हैं तो यहां पर आपको दिखाई देगा अलग-अलग type के 14 capsules है यहां पर 1 2 3 4 5 6 7 7 to the 14 14 different different type के और यहां पर तुरह सा description भी दीगा हुआ है कि कौन सा capsule है वो किस तरीकी का है So यही था and this is a manual कि किस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हो यह multi language के अंदर है and this is the welcome kit यहां पर बाकी सारी चीज़ी भी लिखी हुई है और उसके capsules आप कारा से बाइ कर सकते हो किस तरीके से दूसरी coffee बना सकते हो और capsule की सब्सक्राइब डिटेंस दी हुई है and यह सब्सक्राइब करते है this is the machine which we are waiting for so I will show you the machine first के यह सबसे छोटा सा machine है सबसे छोटा machine और इसका जो finish है जो इसका finish है यह पूरा आपका unscratched finish है जो PVC का finish है यह पीछे लोगे इसका container दिया है water का वोगी बहुत सुपब है और जो आगेगा यहां पे यह प्रेस तरीके से भार निकल दी है जो कैप्सूल और जो भी आप डालोगे वो कैप्सूल इसके अंदर आ जाती है और यहां पे दिया हुआ है यहां से वर्क करता है आपको कैप्सूल डालने के लिए उपर से कैप्सूल डालनी है आपको तो सिधा सिदा ही कैप्सूल नीचे यह इए कंटेनर में चला जाएगा और यहां से आपक्सूल निकाल सकते हो तो क्लीन कर सकते हो आप ये capsules पुरे इसके अंदर चले जाए और दूसरा कि ये अपना नेक्सप्रेसों कॉफी के लिए है अगर आपको बनाना है तो कैपेचिन और बनाने के लिए मिल्क फोटर चुले तो वो आपको अलग से बाय करना पड़ेगा हाला कि ये जो मशीन है उसका दो वैरियंट आता ह एक आता है मिल्क फोटर के साथ में आता है एक विदाउट आता है तो आपको अगर कैपेचिन हो ज्यादा पसंद है तो इस तरीके से ले सकते हो अधर्वाइस मैं दूसरा टिप दूँगा कि डायरेक्ट आपका हॉट मिल्क है उसका ग्लास आधा परके रक्टोर उसके अं बनाना है एस्प्रेसो बनानी है तो यह सारी चीज़े आप इसके अंदर बना सकते हो और यह अभी का सबसे बेस्ट पॉडल है तो गाइस बस मुझे इजाज़त दीजिए तो मैं था यतीन आपका गैजट ग्रू एमजी वी आईपी लाउंच से तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब करिए उपर का जो बैल का बटन है वो दबाईए और हमारे नोटिफिकेशन आप लेते रहे हैं थैंक्यू बाबाई